आज का पंचांग आज का दिशा शूल पोरू की तरफ रहेगा तो फिलाल पूर दिशा की ओर यात्रा टाल दें आज विशेश क्या है आज विशेश है त्रेयोदशी श्राद मासिक शिवरात्री आज का महा उपाय है आज शिवलिंग का काले तिल से अभिशेक करें तो चलिए फ्रेंट्स बात करते हैं राशिफल की राशिफल में सबसे पहली राशी है मेश यानि एरीज मेश राशी वालों आज नए लोगों से मुलाकात करके खुद में बदलाव महसूस करेंगे सकरात्मक सोच से नए काम की शुरुवात करें बड़ों का आशिर्वात बना रहेगा प्रेम संबंधों में मधुरताएगी वरेश राशी वालों आज थोड़ा सावधान रहे पैसो का लेन दिन ना करें ना करात्मक विचार अपने उपर हावी ना होने दें सेह ठीक रहेगी मितुन राशी वालों आज माता लक्ष्मी की खृपा बनी रहेगी आई में बड़ो हुतरी होगी कारिक शेत्र में नए फैसले पाइदे मन सावित होंगे दिन बर की भाग दोर से ठकावट महसूस करेंगे करक राशी वालों व्यावसायक जीवन अपनी सहज गती से आगे बड़ेगा पुराने मित्रों से मुलाकात हो सकती है करिवार के साथ समय व्यतीत करेंगे अच्छा महसूस करेंगे। सेहत का ध्यान रखेंगे। सिंग राशी वालों कुछ समय पारिवार्ग तथा सामाजिक गती विधियों में भी व्यतीत करें। कारिक शेत्र में अनुभवी लोगों की सला आवश्चले बड़े बोजर्गों का आश्रवाद बना रहेगा तकान और सिर्दर्ध हो सकता है कन्या राशी वालों आज का दिन आपको सकरात्मक्ता और खुशिया देगा परिवार के लोगों के साथ संबंद सुधर्ते नजर आएंगे व्यापार में भी बड़ा फायदा हो सकता है कमरदर्ध की समस्या हो सकती है तुला राशी वालों काम से संबंदित कठिनाईया और टार्गिट पूरा ना होने के कारण आप चिंतित रहेंगे जीवन साथी के साथ समय व्यतीत करके थोड़ा अच्छा महसूस करेंगे अपने खान पान पर ध्यान दे रिच्चिक राशी वालों बिजनेस में किसी भी तरह के बदलाग की कोशिश ना करें नौकरी पेशा लोगों को अपना काम बहुत ज्यादा ध्यान से करने की ज़रुरत है आज परिवार के साथ घर पर वक्त गुजारेंगे धनौ राशी वालों आज घर का महौल खुशनुमा रहेगा आर्थिक स्थिती भी ठीक रहेगी प्रेम संबंधों में मधुरता आएगी कोई भी काम शुरू करने से पहले बड़ों के विचार विमर्ष जरूर ले लें मकर राशी वालों आज आप हर काम को व्यवारिक तरीके से पूरा करने की कोशिश करेंगे क्रोध ना करें अनधा काम भिगड सकता है नकरात्मक विचार हावी हो सकते हैं जिससे मन राश रहेगा कुम राशी वालों सेहत खराब होने की वज़े से काम अधूरे रहेंगे बच्चों का दिन मस्ती भरा होगा पति पत्नी के बीच कुछ तकरा रहेगी बच्चों की कदिविध्यों पर थोड़ा ध्यान अवश्य दे मीन राशी वालों आज नौकरी पेशा लोगों के लिए भी अच्छी परिस्तिया बन रही है जीवन साथी के सहीयोग से अधूरे काम पूरे होंगे अपने माता पिता के साथ थोड़ा समय अवश्य बताएं सेहत आप की अच्छी रहेगी इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें साथ ही अपनी राए कॉमेंट बॉक्स में शरूर बताएं धन्यवाद